सभी को जय माता दी। मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है cook and vlogs with Jha में आप सभी का स्वागत है। बहुत सारे कमेंट्स ऐसे थे कि आप लोग फलहार में क्या खाते हैं, तीनों टाइम आलू खा सकते हैं कि नहीं, तो आगे आप बने रहिए, सब पता चलेगा। तो आलू बिल्कुल खा सकते हैं तीनों टाइम। मैंने भी यहाँ पर पतले पतले स्लाइसेस में आलू काट लिए हैं, आप देख सकते हैं। धो के अच्छे से काट लीजिए। और उसके बाद क्या होता है, इसको आप सेंधा नमक में भी बना सकते हैं और बिना सेंधा के भी। तो जो लोग नमक नहीं खाते हैं वो बिना नमक के ही बनाएं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई भी चढ़ा ली है और साइड में मैंने ना रोस्ट होने के लिए मूंगफली भी रख दी है, क्योंकि मूंगफली भी खा सकती हैं, खा सकते हैं, खा सकती हैं नहीं। माइंड में ये आ रहा था कि बच्चे होते हैं, नहीं पता रहता ये खा सकते हैं कि नहीं और वो खा सकते हैं कि नहीं, तो हाँ मूंगफली भी फलहार में हम लोग खा सकते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई में तेल हो चुका है गरम। गरम होने के बाद इसमें थोड़ा सा जीरा और लाल मिर्च का फोरन डाल दीजिए, जैसे तड़का जिसको बोलते हैं, फोरन डाल के और उसमें आप जो हमारे आलू हैं पतले पतले स्लाइस कटे, मतलब कटे हुए, वो आप डालते रहिए। और ध्यान से गैस जो है आपका लो टू मीडियम रहना चाहिए। तो आराम से आलू को हम डाल लेंगे। और आलू का जो है आ, कमेंट ये रहता है कि तीनों टाइम खा सकते हैं कि नहीं। अरे भाई तीनों टाइम क्यों नहीं खा सकते हैं, क्योंकि एक टाइम जैसा खाना वैसे तीनों टाइम खाना। फलाहार का मतलब होता है कि फ, मतलब थोड़ा बहुत फल, मतलब फल के साथ खाना। तो फलाहार का मतलब ये नहीं है कि आप तीनों चारों टाइम सिर्फ आलू खाओ और आपका व्रत हो गया। आलू खाइए, फलाहार हम लोग जो है, हम लोग एक ही बार खाते हैं फलाहार। दोपहर को कुछ लिक्विड वगैरह ले लिया और रात को अच्छे से फलाहार होता है। यहाँ पर मैंने कुछ फ्रूट्स भी ले लिए थे। फ्रूट्स का क्या करने वाली हूँ मैं आपको आगे बताऊंगी, क्योंकि ये भी मैं हमेशा जब भी मैं फास्ट करती हूँ तो मैं मतलब बनाती हूँ, तो मुझे लगा कि आप लोगों को के साथ भी मैं ये शेयर करूँ। बहुत ही अच्छा लगता है, बिल्कुल हेल्दी है और बहुत लाजवाब लगता है। तो ये देखिए यहाँ पर भुजिया जो है, इसको भुजिया बोलते हैं हम लोगों की लैंग्वेज में, पतले पतले स्लाइस जो रहते हैं आलू के। और साथ में मैंने एकदम मीडियम, मीडियम भी नहीं, लो करके मूंगफली रोस्ट होने के लिए बिना ऑयल के ही रोस्ट कर रही हूँ। अगर बच भी जाता है तो आप बाद में यूज़ कर सकते हैं, बट जो घी में या ऑयल में होता है ना, उस मूंगफली को बाद में यूज़ करना मुश्किल हो जाता है, वो सिल से जाते हैं। यहाँ पर बीच बीच में आप भुजिया को ना, जो ये हमने फलाहार के लिए बनाया है, उसको आप चलाते रहिए। और इसका भी फ्लेम आ, इस टाइम पे आप मीडियम टू हाई कर दीजिए थोड़ी देर, क्योंकि इसे ढकेंगे नहीं, ढकेंगे ना तो ये एकदम गिलगिले से हो जाते हैं।
पानी एकदम आ जाएगा इसमें। तो बिना ढके हुए ही बनाना है। जब आपको लगे कि हाँ नीचे से पकड़ रहा है या फिर नहीं हो पा रहा है तो आप थोड़ा सा स्लो भी कर दीजिए। स्लो हो जाता है तो ये होता है कि कुछ ख़राब नहीं होता है। हाई पे कुछ ख़राब भी हो सकता है ना? यहाँ पर मैंने फ्रूट्स भी, ये जो सेब है ना, सारे सेब के मैंने छिलके उतार लिए थे, क्योंकि आजकल वैसे भी सेब ऐसे ही आ रहे हैं और इसको मैं ज़्यादा देर उसमें नहीं छोड़ूँगी खुले में, क्योंकि खुले में छोड़ने से क्या होता है कि इसमें ब्लैकनेस आ जाता है। और यहाँ पर जो ये काटे थे मैंने फटाफट दराती से, दराती आप लोग जानते होंगे, इससे मैंने काट लिया है। आप लोग अगर चाकू यूज़ करते हैं, नाइफ़ यूज़ करते हैं तो उससे भी कर सकते हैं, बट मुझे इससे इजी होता है, इजी लगता है, इसीलिए मैंने साइड में भुजिया भी देख रही थी, वहाँ मूंगफली भी देख रही थी और ये सारे एप्पल्स जो है, सेब जो है, वो मैं इसको भी पतले पतले मतलब स्लाइस उसमें काटी थी। स्लाइस नहीं कहेंगे, टुकड़ों में कहेंगे, स्लाइस तो क्या ही बनेगा, छोटे छोटे <clears throat> इसको काट लिए। और यहाँ पर भुजिया हो ही रहा था। इसको काटने के बाद ना हम, मेन बात यह है कि हमने कहा था, मैंने कहा था आपको कि मैं इसे उसमें नहीं छोड़ूँगी हवा में, क्योंकि ये ब्लैक हो जाता है। तो इस इस बर्तन में आप देखेंगे कि इसमें मैंने दूध रखा है। कर, जितना भी आपको लेना है, इसमें करीब आधा पौना लीटर दूध है। इसको आप अपना जो भी सेब काटें तो काट के उसी में डाल दीजिए। दूध में रहेगा डिप तो ये ब्लैक भी नहीं होगा। यहाँ पर केला भी मैंने धो के छील के और इसको भी थोड़े मोटे थे तो इसको मैंने एक कट लगा लिया है बीचों बीच और उसको उसको भी मैं छोटे छोटे स्लाइस कर रही हूँ पतले पतले और इसमें कर दिए मैंने, ये देखिए। बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोग बनाइएगा ज़रूर और बताना। इसमें अनार के दाने हों तो अनार भी डाल दीजिए, मेरे पास अभी नहीं था अनार तो मैंने नहीं डाला। यहाँ देखिए भुजिया भी क्रंची क्रंची सा होने लगा है। तो फलाहार में ये सब चीज़ें खाने से अच्छा रहता है, हेल्दी होता है। मेन है कि हेल्दी है। आप तला भुना ज़्यादा खाएँगे तो वो फिर हैवी हैवी हो जाता है। यहाँ पर उसी फ्रूट मिल्क में जो मिक्स कर रखा था उसमें डालने के लिए मैंने, मेरे पास ना ये मोटी चीनी आ गई है तो मैं इसे एक बार ग्राइंड कर लेती हूँ। पहले चीनी और इसको ग्राइंड करेंगे थोड़ा सा, इसलिए कि वो थिकनेस उसमें हो जाए। ये जो कस्टर्ड टाइप का बना रहे हैं ना, इसमें थिकनेस चाहिए और वैसे बिना उसके आपका थिकनेस नहीं हो पाएगा। तो हम दो बनाना और थोड़ी सी चीनी, थोड़ा सा दूध लेके इसको मिक्स कर लेंगे, आ, मतलब ग्राइंड कर लेंगे मिक्सर ग्राइंड में। और देखिए इस टाइप का ये हो जाएगा। दो बनाना लेके चीनी, जितनी भी चीनी आपको डालनी है, कोई नहीं चीनी पसंद करता है तो आप इसमें खांड डालिए, क्या डालिए, खांड डाल सकते हैं और गुड़ का जो होता है ना पाउडर, वो डाल सकते हैं, जैगरी पाउडर।
और यहाँ पर मैंने इसी में थोड़ा सा और मिल्क मिलाया है क्योंकि ये एकदम गाढ़ा गाढ़ा हो जाता है। तीन तीन लोग हैं हम लोग फलाहार के लिए, चकोर भैया, अंकल जी और मैं तो सफिशिएंट रहेगा ये। बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसमें अनार बिल्कुल मत स्किप करिए। मेरे पास नहीं था तो नहीं गई, आलस की वजह से नहीं गई लाने। नहीं तो बहुत ही अच्छा होता है अनार, इसमें टेस्ट जो आता है बनाना, एप्पल, पोमग्रेनेट और आपका ये जो है, कोई किसी किसी को अंगूर भी पसंद है इसमें, मगर मैं अवॉइड करती हूँ। मगर अनार आप डाल के ज़रूर बनाइएगा एक बार, बहुत ही हेल्दी होता है, टेस्टी होता है और आपको लगेगा ही नहीं कि आपने फल खाया है। कितने लोग होते हैं जिनको फल पसंद नहीं होते, जैसे कि मैं हूँ, मुझे भी सिर्फ आम छोड़ के कुछ भी पसंद नहीं है। तो ये देखिए, ये फल फलाहार होता है बहुत ही टेस्टी। यहाँ पर हमारी थाली भी लग चुकी है, भुजिया हो गया, मूंगफली जो रोस्ट किया था उसको मैंने छिलके उतार लिए और यहाँ पे आपके सामने कटोरियों में लगा लिया है। और वहाँ पे मैंने एक तरह का फूड फ्रूट सॉरी एक तरह का ये फ्रूट कस्टर्ड होता है बिना कस्टर्ड पाउडर के। बनाना हम ग्राइंड करके डालते हैं तो वो कस मतलब कस्टर्ड का ही काम कर लेता है, उसे थिक कर देता है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। अच्छी लगी हो थाली फास्ट की, बिहारी फास्ट की थाली, तो आप लोग इस चैनल को लाइ मतलब लाइक करिए, चैनल को नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर भी करिए कि बहुत दूर दूर बच्चे होते हैं, कई बार उनको नहीं पता होता है क्या खाना चाहिए, कैसे बनाना चाहिए, किस टाइप से बनता है, तो उनको शेयर भी करिए। बहुत सारे लोग हैं जो मेरे वीडियोस देख के दूर रहते हैं, बिना मतलब मम्मी पापा के जहाँ स्टडी करते हैं वहाँ पर मेरे वीडियो को देख के उनको थोड़ी सी हेल्प मिलती है, तो हमें भी बहुत अच्छा लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।